नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने एक और नए वीडियो पर, जहां पर हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं इस बिकाऊ मकान की जानकारी लेकर। तो अगर आप इस बिकाऊ मकान की पूरी जानकारी तथा पूरी डिटेल प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें व बेल आइकन की घंटी का बटन दबा लें। आपको आगे भी ऐसे ही सस्ते बिकाऊ मकान की जानकारी इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको बता देते हैं इस बिकाऊ मकान की पूरी जानकारी। और अगर आप किसी अन्य राज्य से हैं या किसी अन्य शहर से हैं और वहाँ के सस्ते बिकाऊ मकान अगर आप ख़रीदना चाहते हैं, कम रेट पर मकान ख़रीदना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं। बस आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि आपको कौन से शहर में, कौन से राज्य में, कहाँ पर मकान ख़रीदना है और कितने प्राइस तक मकान ख़रीदना है। तो वहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर होंगे, हम उनसे संपर्क करके आपके द्वारा बताई गई लोकेशन और आपके द्वारा बताई गई कीमत के जो मकान होंगे उसकी एक वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर देंगे, ताकि आपको सस्ते से भी सस्ते बिकाऊ मकान की जानकारी मिल सके और आपको अच्छे से अच्छा मकान मिल सके। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको दे देते हैं इस बिकाऊ मकान के बारे में पूरी जानकारी कि यह मकान कहाँ पर बिकाऊ है, इसकी कीमत क्या है और कितने स्क्वायर फीट में बना हुआ है। तो बात कर लेते हैं कि यह मकान आपको कितने स्क्वायर फीट में बना हुआ मिल जाता है। तो सर यह जो मकान आप इस वक्त अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह मकान आपको 1700 स्क्वायर फीट की ज़मीन पर बना हुआ मिल जाता है। जो कि बात कर लें इस <clears throat> मकान में बने हुए रूम की संख्या के बारे में, तो कुल टोटल इसमें आपको आठ रूम बने हुए मिल जाते हैं, जिसमें से आपको एक kitchen, bathroom, toilet, dining area hall, तीन बेडरूम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। और इसी मकान के अंदर आपको एक छोटा सा कंप्यूटर रूम भी देखने को मिल जाता है। मकान में आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत व कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मकान बहुत ही अच्छी लोकेशन पर बिकाऊ है। बात कर लेते हैं इस बिकाऊ मकान के ऑनर के बारे में। तो इस बिकाऊ मकान के ऑनर का नाम शिल्पी पाठक है, जो इस मकान की ऑनर हैं और यह मकान वो बहुत ही अर्जेंट बेचना चाहती हैं। तो बात कर लेते हैं कि सर इस बिकाऊ मकान की कीमत कितनी उन्होंने रखी है। तो जो यह जो बिकाऊ मकान है आपको कुल टोटल 25 लाख रुपए में मिल जाएगा, जो कि ऑनर ने इसकी कीमत 25 लाख रुपए रखी है। मकान के अंदर आपको कौन-कौन सी चीज़ें मिल जाएंगी उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं पानी की व्यवस्था के बारे में कि इसी मकान के अंदर आपको समरसेबल के माध्यम से पानी मिल जाएगा और मकान में छत पर रखी आपको एक 1500 लीटर की टंकी भी देखने को मिल जाती है।
और मकान में सर आपको टीवी, फ्रिज, कूलर, ऐसी वॉशिंग मशीन ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। मकान में सर आपको दो तरीके के सोफ़ा सेट भी देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर चार आपको सोफ़ा सेट वाली कुर्सी भी देखने को मिल जाती हैं। मकान में बने रूम की चौड़ाई व लंबाई तेरह बाई छब्बीस का आपको एक रूम बना हुआ यहाँ पर देखने को मिल जाता है। मकान के साइड के रास्ते के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर आपको साइड का रास्ता मात्र पंद्रह फीट चौड़ा मिल जाता है, जो कि आपको आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत व कोई भी मुसीबत का सामना यहाँ पर आपको नहीं करना पड़ा पड़ेगा। बात कर लेते हैं नेशनल रिंग रोड हाईवे के बारे में। तो यहाँ से आपको नेशनल रिंग रोड हाईवे जो है मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर देखने को मिल जाती है, जो कि ए एम टी रोड है। और यहाँ से आपको स्कूल कॉलेज की दूरी मात्र तीन किलोमीटर की दूरी पर ही मिल जाती है, जो कि डिग्री नेशनल कॉलेज है। और यहाँ पर आपको एक चिल्ड्रेन स्कूल भी देखने को मिल जाता है। तो बात कर लेते हैं इस बिकाऊ मकान की लोकेशन के बारे में। तो सर यह जो बिकाऊ मकान है आपको उत्तर प्रदेश में बना हुआ मिल जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश के ये आपको बरेली डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ मकान मिल जाता है, जो कि अलीगढ़ रोड सेक्टर नंबर तीन में बना हुआ मकान देखने को।